Hello friends, Isha kitchen में आपका एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, गणेश चतुर्थी है तो गणेश जी सभी के घर में पधारते हैं, तो क्यों ना इस बार गणेश जी का स्वागत केक, मोदक केक से किया जाए। तो जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम आपके संग शेयर करने वाले हैं मोदक केक किस तरह बनाते हैं। घर में भी आसानी से आप बना सकते हैं। तो इसके लिए कोई स्पेशल मोल्ड नहीं है, कुछ भी नहीं है, आप जिसमें भी बना सकते हैं। हमने ये डॉल मोल्ड जो होता है, डॉल केक के लिए मोल्ड जो आता है उसी में बनाया है। तो इस तरह बनाने के बाद अब आपको इसको तीन लेयर में कट कर लेना है। पहले ये पेपर, बटर पेपर लगाया था तो उसे रिमूव करेंगे और तीन लेयर में आप इसको कट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, मोदक तो सभी भोग लगाते हैं, पर केक मोदक बनाकर अगर आप गणपति जी को खुश कर दें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो ये हमने तीन लेयर में कट करने के बाद केक बेस लिया है, एक बोर्ड लिया है, इसके ऊपर हमने ये Whipped cream लगाया इस और बेस को रख देंगे। तो जो सबसे ऊपर वाला लेयर था वो हमको नीचे रखना है, जो छोटा था वो ऊपर रहेगा तभी मोदक का शेप आएगा। तो इसलिए इसको हमने सबसे नीचे रख दिया है। अब इसको हम, आप चाहें तो नॉर्मल पानी से, दूध से, जिससे भी करें, हम Rabdi से इसको सोक कर रहे हैं, क्योंकि हम मोतीचूर का लड्डू Rabdi फ्लेवर में बना रहे हैं। तो इस तरह हमको Rabdi से चारों तरफ इसको कोट कर देना है। मॉइस्चर के लिए इसको करते हैं फ्रेंड्स, इसको सॉफ्ट रहेगा इससे और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। अगर आप चाहें तो इसकी जगह नॉर्मल पानी या शुगर वाटर, गुलाब जल वगैरह से भी सोक कर सकते हैं। अब ये Whipped cream हमने पहले से व्हिप करके रखी है, तो अब एक कोट इसका रखेंगे। और यहाँ पे भी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी Whipped cream रखना चाहती हैं, अधिक या कम, जिस जितना मतलब आप चाहती हैं उस हिसाब से इस पर स्प्रेड करिए। तो अब हम इसको पूरे चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। तो आप चाहें तो इस समय यहाँ पे भी आप मोतीचूर लड्डू का या Rabdi का एसेंस आता है जो, वो आप इस क्रीम में डाल करके इसको लगा सकती हैं। तो अब हम इसके ऊपर क्या करेंगे, हमको ये जो लड्डू, मोतीचूर का जो लड्डू हमने लिया है, इसे हमने चूर कर लिया है और इसको एक लेयर ऐसे लड्डू की डाल देंगे और चारों तरफ फैला देंगे। अच्छे से डाल करके इसको चारों तरफ फैला देना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अब इसके ऊपर थोड़ी सी क्रीम डालेंगे, क्योंकि क्रीम डालने से उसी में, में मतलब मिक्स हो जाता है, आराम से सेट हो जाता है। ऐसे तो जब दूसरा लेयर रखेंगे तो लड्डू उस पर चिपक जाएगा, ऐसे ये क्रीम के साथ सेट रहेगा। तो इसलिए थोड़ा सा क्रीम इसके ऊपर स्प्रेड करना ज़रूरी है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के बाद जब सब्सक्राइब करेंगे तो बगल में एक बेल आएगा, उस बेल को बजाना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। उसको अगर आप बजाएंगे तो मेरे सारे वीडियो, नए वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचेंगे।
नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा। तो अब इसके बाद हमने दूसरा लेयर रखना है और इसको भी हम Rabdi से सोक करेंगे और फिर Rabdi से सोक करने के बाद फिर Whipped cream रखेंगे, फिर इसके ऊपर लड्डू का चूर रखेंगे, फिर Whipped cream और फिर थर्ड लेयर। इस तरह ही जितने लेयर आपने काटे हैं, चाहे चार हो पाँच हो, जितने लेयर हो उस हिसाब से आप इसको सेट कर लें। अब सबसे पहले हम दो लेयरों के बीच की जो गैप रहती है उसको भरेंगे। इससे क्या होता है, केक अपनी जगह से हिलता नहीं है, नहीं तो क्या ऊपर करते करते नीचे का लेयर खसक जाता है। तो सबसे पहले आप इसको सेट कीजिए। तो इस तरह हम स्प्रेड करके पूरी क्रीम को बराबर करके दोनों लेयर को फिक्स कर देंगे। तो तो जैसा कि हमने बताया कि इसी तरह आप जितने लेयर हैं आपके, आप उस तरह पूरा कर लीजिए। तो अब इसको हम क्रम कोटिंग करने के बाद, अगर आप चाहते हैं, अगर आपके पास समय है तो आप इसको क्रम कोटिंग कीजिए और 10 मिनट के लिए फ्रीज में रख दीजिए। और अगर समय नहीं है तो क्रम कोटिंग न करके डायरेक्ट फाइनल आइसिंग कीजिए और तब उसके बाद आप 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखिए। तो हम इसको क्रम कोटिंग करेंगे और फिर हम फ्रिज में रख देंगे 10 मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स, इस बार आप ज़रूर बनाइएगा ये मोदक केक, बहुत ही अच्छा लगता है, देखने में भी बहुत सुंदर लगता है और बनाइएगा तो आप और भी अच्छा लगेगा कि अपने हाथ का बना हुआ मार्केट में भी मिलता है, पर आप अपने हाथ का बना हुआ लीजिए। तो ये मेरा फाइनल कोटिंग हो गया है। दस मिनट बाद हमने फ्रिज से निकाल लिया है आइसिंग के क्रम कोटिंग के बाद। सॉरी, फाइनल कोटिंग हमने नहीं की थी। अब इसको आपको क्या करना है, जब आप 10 मिनट के बाद फ्रिज से निकालें तो इसको एकदम स्मूथ करने के लिए आपको प्लेटर नाइफ जो है उसको नॉर्मल पानी में डीप करके इसके चारों तरफ ऐसे राउंड राउंड कीजिए तो एकदम से ये एक लेयर सा हो जाता है। तो ये मेरा पूरा कंप्लीट हो गया है, आइसिंग से कंप्लीट मोदक तैयार है। अब आप चाहें तो इसी पे डिज़ाइन बना सकते हैं, पर हम ये लड्डू को तोड़ करके पूरे चारों तरफ इस लड्डू की कोटिंग करेंगे। तो एकदम हल्के हाथ से आपको रखना है, बस इस पर थोड़ा थोड़ा ऐसे रखते जाइए और प्रेस ज़्यादा टाइट हाथ से मत कीजिएगा, बहुत ही नॉर्मल हाथ से आपको धीरे धीरे प्रेस करके रखिएगा। तेज़ से अगर दबा दिया तो सारी क्रीम एकदम दब जाएगी और लड्डू अंदर चला जाएगा। तो ये देखिए, इस तरह करते हुए मेरा मोदक तैयार हो गया है, ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। तो इसी तरह आप भी बनाइए। तो नए फ्लेवर में बूंदी चूर फ्लेवर प्लस Rabdi फ्लेवर में मोदक, तो ये देखिए कंप्लीट हो गया।
अब आपको क्या करना है, इसको आप ऐसे भी रख सकते हैं और आप अगर डेकोरेट करना चाहें कुछ अलग तो वो भी कर सकते हैं। तो इसको कंप्लीट करने के बाद अब इसके ऊपर हम काजू लगाएंगे और आप चाहें तो बादाम, पिस्ता कुछ भी लगा सकते हैं। तो अब ऐसे आपको काजू लगा देना है। नॉर्मल काजू जैसा होता है वैसे ही, ना इसको तला वाला कुछ नहीं गया है, बस कट करके छोटे छोटे पीस में आप इस तरह लड्डुओं के बीच में आप चाहें तो बादाम, पिस्ता, नारियल जो आता है उसे भी लगा सकते हैं। किसी भी कोई भी ड्राई फ्रूट आप इस पर लगा सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या लगाना चाहते हैं। आप चाहें तो इसे काजू कतली फ्लेवर में भी बना सकते हैं। जिस फ्लेवर में आप खाना चाहें उस तरह आप डेकोरेट कर लीजिए अपने मोदक को। तो ये काजू चारों तरफ लग गया है अच्छे से। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो लड्डू न लगा के जैसे हमने Whipped cream लगा के तैयार किया था उस तरह भी आप मोदक तैयार कर सकते हैं। उस पर भी आप ड्राई जो गुलाब की पंखुड़ियाँ आती हैं उसे पिस्ता ये सब डाल करके आप उसे भी तैयार बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अब ये है चांदी का Vark, तो इसे लगाने से मोदक और भी सुंदर दिखेगा। तो ये एकदम मार्केट जैसा मोदक आपका तैयार हो गया। चांदी का Vark भी लग गया, काजू भी लग गया, सारे के कुछ लगा दिए। अब बस भगवान को भोग लगाना है। तो एकदम अच्छे से सुंदर सा तैयार कर लीजिए आप भी मोदक और भगवान को फिर भोग लगाइए। देखिए सुंदर सा मोदक तैयार है। तो अब आप बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स बॉक्स में कि आपने मोदक बनाया था तो आपका कैसा बना और आपने किस फ्लेवर में बनाया। जैसा हम बता रहे थे आपको कि आप किसी भी फ्लेवर में बना सकते हैं और जैसे हमने ये लड्डू इस पर क्रश करके लगाया है उस तरह आप कुछ कोई भी जैसे स्वीट्स हो, मिठाई जो भी कोई हो, आप उसे लगा सकते हैं। तो देखिए ये हमने पेपर पंखा जैसे बनता है उस तरह बना के हमने इसके चारों तरफ लगा दिया है। तो इस तरह आप लगाइए, एकदम बाजार की तरह दिखेगा। तो फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द फिर से मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।